सबसे पहले चंपू टीवी वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
भगवान ने जब इस संसार की रचना की तो सभी जीव जंतुओं के अनुसार उनके रहने के लिए अलग अलग जगह बनाई। एक शहर के बाहर एक घना जंगल था। उसी जंगल में एक तालाब था जिसमें बहुत से जीव रहते थे। उसी तालाब में एक केकड़ा भी रहता था। एक बार केकड़ा सोचने लगा।
उफ, मैं तो इस तालाब में रहते रहते बोर हो गया हूँ। चलो क्यों ना आज बाहर की दुनिया देखी जाए।
केकड़ा तालाब से बाहर निकला और पास के जंगल में घूमने लगा। वहां उसने बहुत सुंदर सुंदर फूल देखे, अच्छे अच्छे पेड़ पौधे देखे। वहां का नजारा देखकर केकड़ा बोला।
अरे वाह, यहाँ कितना अच्छा नजारा है। आज से मैं इसी जंगल में रहूंगा।
केकड़ा इतना बोलकर घने जंगल की ओर चल दिया। उसने एक बार भी यह नहीं सोचा कि इसका अंजाम क्या होगा। चलते चलते केकड़े को एक आवाज सुनाई दी। उसने देखा तो उसके सामने एक खतरनाक भेड़िया खड़ा था। वह भेड़िया उस केकड़े को खाना चाहता था। केकड़ा अपनी जान बचाकर भागना चाहता था, मगर भेड़िए ने उसे अपने मुंह में पकड़ लिया। बेचारा केकड़ा मौत को इतने नजदीक देखकर बोला।
आखिर मुझे मेरे किए की सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि मैंने वहां आने की गलती की जहां मेरे रहने का कोई ठिकाना नहीं था।
इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि घर और अपनों से दूर जाने में खतरा होता है।